सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकोन को दबाईए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंज स्वागत है आपका अपने मेरा बच्पन चैनल पर तो दोस्तो आज अपन बनाने वाले हैं सब्सक्राइब कर लो और बैल आइकन को प्रेस कर लो और वीडियो को लाइक कर दो तो यह मैंने सबसे पहले देशी घी डाल लिया है इसमें अब इसमें मैं गाजर को फ्राइब करूंगी जैसे ही कलर चैन्ज हो जाता है अब डालेंगे अपन इसमें मिल्क बहुत ही मलाई वाला और जैसा की आपके पास जैसा भी हो डाल देना इससे दूद मा बॉयल करना बहुत ही जरूरी है दूद मा बॉयल करने से बहुत ही अच्छा वनता है इसका टैस्ट दोगना हो झाता है यह बहुता है तो यह इनको डाल दिया है और आपन बॉयल होने देते हैं एक यह को रही है और इनको चलाते जाएंगे बीच बीच में जब तक हम कर लेते हैं अपनी चीनी साफ और किसमे काजू को तयार कर लिया है और यह ले लिया अपने मावा तो अपने इसको थोड़े थोड़े चोड़े तुकड़ों में तोड़ लेते हैं अगर इसको ऐसा ही डालेंगे तो एक घटाई रखा रहेगा तो अपने इसको छोटे चोटे तुकड़ों में तोड़ लेते हैं और एलाईची को तयार कर लेते हैं तो अब आपन डाल देते हैं इसमें चीनी कर देते हैं इसको मेक्स अच्छे से और इसको जब तक चलाती रहेंगे जब तक इसमें सक्कर का पानी खतम ना हो जाए चीनी का पानी और इसको लगातार पकाते रहें जब तक इसमें अब अपने इसमें मावा डाल देते हैं और डाल देते हैं मेवा किश्मिस काजू इवे ने सब साथ में डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स करती है जब तक इसका और ही पानी सुख जाएगा और चलाते जाएंगे इसको अराम से हल्वा भूती टेस्टी बना था आप एसे एक बार बना के ट्राइ करना और अपने इसमें डाल देते हैं अब एलाइची पाउडर यह मैंने फोर इलाइची ली है बारिक पीजलिया इनको और मैंने इसमें डाल दिया इससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है थैंक यू फोर वाच के लिए और अपना फल्वा बनने ही बाला है तो लाश्ट तक देखे जाना कैसा बनता है अब खागे भी जाना अब सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकोन को दबाईए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए